नमस्कार कैसे हैं आप? मूट ठीक है? हाँ? मेरा तो ठीक रहता है आप खुल के लिख रहे हैं आज कल या थोड़ा मतलब दबाव है प्रेशर है थोड़ा सा? हाँ थोड़ा सा? तो जेनरल मूट है ना देश में लोग थोड़ा गवरा के बोलते हैं आज कल और प्रेसवालों को भी ये लगता है थोड़ा जिजग के काम करते हैं पर हमारी तो पूरी सपोर्ट है आपको आज हम डी मॉनिटाइजेशन जिसको नोट बंदी कहते हैं नोट बंदी पर हम थोड़ा कहना चाहते हैं देखिए प्रधान मंत्री जी ने देश के युवाओं को देश के छोटे दुकानदारों को middle size businesses, small businesses जो इस देश को रोजगार देते हैं उनको वाइदा किया था कि नोट बंदी करके काला धन गायब हो जाएगा नकली नोट खतम हो जाएगे और आतंकवाद पर जबरदस चोट लगेगी और अभी नोट बंदी का रिजल्ट आया है रिजल्ट क्या आया कि पूरा का पूरा पैसा वापिस आ गया दो परसेंट जीडीपी करोणों लोगों का रोजगार और नोट बंदी का कोई भी रिजल्ट नहीं तो सबसे पहले प्रधान मंत्री जी को देश को जवाब देना है देश के युवाओं को जवाब देना है कि बेरोजगारी है हमारे युवा रोजगार चाहते हैं और आपने देश पर इतनी बड़ी चोट क्यों लगाई रिजनिंग क्या थी लॉजिक क्या थी कारण क्या था कारण मैं आपको बताना चाहता हूँ और हिंदुस्तान के युवाओं को और छोटे दुकानदारों को मिडल और स्मॉल साइज बिजनिसेज को मैं बताना चाहता हूँ अब अच्छी तरह सुनिए आपके प्रधान मंत्री जी ने हमारे प्रधान मंत्री जी ने नोट बंदी क्यों की उनके सबसे बड़े 15-20 उद्योग पतियों के पास क्रोनी कैपिटलिस्ट के पास जिन्हों ने बैंक का पैसा लिया था उनके पास नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स है नरेंद्र मोधी जी ने देश की जनता का पैसा लेकर आपके जेब में से पैसा निकालकर सीधा हिंदुस्तान के सबसे बड़े क्रोनी कैपिटलिस्ट के जेब में डाला ये नोट बंदी का लक्ष था नोट बंदी के समय नरेंद्र मोधी जी के मित्रों ने काले धन को सफेद में बदलने का काम किया उधारन है गुजरात के कोपरेटिव बैंक का उधारन है कोई बात कही थी कि जो सत्तर साल में हिंदुस्तान में नहीं हुआ जो कोई नहीं कर पाया हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री ने वो निर्ने लिया और देश की एकॉनमी की भजियां उड़ा दी तो नरेंद्र मोधी जी को जवाब देना है कि इनोंने ये क्यों किया देश के युवाओं को कहना है देश के छोटे दुकानदारों को कहना है मिडल स्मॉल साइज बिजनिसे को कहना है कि उनोंने इन लोगों से पैसा चीन कर पंदरा सबसे अमीर लोगों को क्यों दिया यह मेन इशू है नोट बंदी का कोई सवाल है आपके नोट बंदी पे हां जी अनिय लंबानी जी ने पूरी कॉंग्रेस पार्टी पे मतलब हर डिस्ट्रिक पे defamation suit लगा दिया है लगाईए जितने लगाने लगाईए मगर defamation suit से सचाई नहीं बदलती नहीं वहां अभी आता हूं जितने defamation suit लगाने है लगाईए सचाई है कि 15-20 क्रोनी capitalist के लिए नरेंद्र मोदी जी ने नोट बंदी की और अपने मित्रों को मदद करने के लिए उन्होंने रफायल स्क्राइब किया हूं 있을हकनि in when you will find out soon enough what the intention was you will it will come to your notice the intention was very clear and let every Indian person understand the intention was to help the richest people the most corrupt people in this land change their money from black to white that was the intention फिर से दोराता हूं नोट बंदी का intention हिंदुस्तान के 15-20 सबसे बड़े क्रोनी कैपितलिस्ट को अपने काले धन को सफेद बदलने में मदद ये था बिजनसेज हैं मिडल साइज बिजनसेज हैं उनको खतम करके जो चोटे दुकानदार हैं उनको खतम करके बड़ी कंपनियों का मदद करने का लक्ष है चोटे दुकानदार मिडल साइज बिजनसेज और स्मॉल साइज बिजनिसेस आप लोग जो चलाते हो आप अच्छी तरह सुनो नोट बंदी कोई गल्ती नहीं थी नोट बंदी आपके उपर आक्रमन था नोट बंदी आपके पैर पर कुलहाडी मारी गई थी गलत फेहमी में मत आईए ये गल्ती नहीं थी ये जान मूच के लुदा है that notbandi is nothing less than a huge scam and slowly slowly the evidence you are talking about is coming out and more and more will come out माफी माफी जब मांगी जाती है जब गल्ती होती है प्रधान मंत्री जी ने गल्ती नहीं की प्रधान मंत्री जी ने ये जान मूच के किया है प्रधान मंत्री जी का लक्ष था कि हिंदुस्तान के सबसे बड़े करोनी क्यापिटलिस्ट जिन्होंने प्रधान मंत्री जी को marketing के पैसे दिलवाए जिनके कारण television पे हर रोज नरेंदर मोदी जी का चेहरा दिखाई देता है कि उनको पैसा मिले और पैसा कैसे मिले हिंदुस्तान के किसान हिंदुस्तान के महिला हिंदुस्तान के छोटे दुकानदार हिंदुस्तान के मिडल साइज बिजने स्मौल साइज बिजनेस के जेब में से पैसा निकाल के सीधा उनके 15-20 क्रोनी कैपिटलिस मित्रों को मिले सिस्टम है क्रोनी कैपिटलिस्ट नरेंदर मोदी जी की मार्केटिंग करते है नरेंदर मोदी जी जनता से पैसा छीन कर करोनी कैपिलिस को देते हैं बड़ा सिंपल है के पास के पास के करके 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 कि कॉंग्रेस पार्टी कॉंग्रेस पार्टी के के पास कॉंग्रेस पार्टी ने देश को चला कर दिखाया है हमारे मनमोहन सिंग जी जब प्रदान मंत्री थे आप हमारा रेकॉर्ड देख लीजिए अरुन जेटली जी और नरेंद्र मोदी जी ने हिंदुस्तान की एकॉनोमी को नश्ट कर दिया है हमारे समय दाइ लाक करोर रुपया नॉन पर्फॉर्मिंग एसेट था अज बारा लाक करोर रुपया नॉन पर्फॉर्मिंग एसेट है क्यों क्यूंकि आपर आफी नरेंद्र मोदी जी ने अपने मित्रों की रक्षा की है वन पॉइंट प्रोग्राम है पहले ट्वेंटी प्रोग्राम हुआ अब ग्र्ले ओंजर नहीं राफऐल के बारे में देखिए यह कल कल अरुन्जेटली जी ने सवाल पूछे और उस बात को मैं एक्सेप्ट करता हूँ कि अरुन जेटली जी भी सवाल पूछ सकते हैं तो मैंने अरुन जेटली जी के तुरू नरेंदर मोदी जी को एक option दिया option था कि जरूर सवाल पूछते हैं Joint Parliamentary Committee सब साफ हो जाएगा सब को पता लग जाएगा राफाइल में क्या हुआ मुझे कोई इतराज नहीं है Congress Party को कोई इतराज नहीं है किसी भी opposition party को इतराज नहीं है हम सब मांगेंगे 24 गंटे होने वाले है अरुन जेटली जी ब्लॉग लिखने है अरुन जेटली जी ने कुछ नहीं बोला अब मैं समझता हूँ कि अरुन जेटली जी फस गये है क्योंकि पर्मिशन तो नरेंद्र मोदी जी को देनी है अरुन जेटली जी पता नहीं पूछा या ना पूछा शायद वो इतना गभराएं कि पूछो भी न बेसिकली देखिए बेसिकली बहिया देखिए दो तीन सवाल है राफाइल बड़ा clear cut case है अने लम्मानी जी ने हवाई जहास कभी नहीं बनाया अने लम्मानी जी 45,000 करोड रुपए कर्जी में है अने लम्मानी जी ने कंपनी कुछी दिन पहले खोली राफाइल कॉंट्राइट से कुछी दिन पहले खोली दूसरी तरफ HL 70 साल से हवाई जहास बना रही है कोई कर्जा नहीं है हजारों एंजिनियर हैं जो काम करना चाहते हैं छोटा सा सवाल है जो हवाई जहास 520 करोड रुपए कथा उसको आपने 1600 करोड रुपए में क्यों खरीदा किसको फाइदा पहुँचाने के लिए खरीदा अब अरुन जेटली जी उल्टा मुझसे सवाल पूछने पूछ सकते हैं मगर इन तीन सवालों के जवाब तो दीजिए क्लेर काट है और जेपी से लाईए पूरा देश जानना चाहता है कि अनिलम्मानी जी ने और मोधी जी ने क्या डील किये ये ये देखिये ये ये देखिये ये देखिये ये देखिये सुनिए अब ये सुनिए आपके सवाल के लिए मैं स्पेशल कागज लाए हूँ ये देखिये ये ये इंडिया-France जॉन स्टेटमेंट दूरिंग लिए अफ्राइमिनिस्टर तो फ्रांस ओके अब ची तरह सुनिए एक सेक्ट प्राइम अब ची तरह शुनिए ये प्रादान मंत्री जी जो आज कह रहे हैं कि मुझे बात समझ नहीं आरी है, सुनिये, and that the aircraft, government of India conveyed to the government of France that in view of the critical operation necessity for multi-role combat aircraft for Indian Air Force, government of India would like to acquire 36 Raphael jets in flyaway condition as quickly as possible. by the way, वो अभी तक नहीं आए, the two leaders agreed to conclude an intergovernmental agreement for supply of the aircraft on terms that would be better than conveyed by Dassault Aviation as part of a separate process underway, the delivery would be in time frame that would be compatible with the operational requirements of the IAF, अची तरे सुनिये, and that the aircraft and associated systems and weapons would be delivered on the same configuration as had been tested and approved by the Indian Air Force, and that's it, point is, Pradhan Mantri Ji, कि joint statement में लिखका है, कि configuration वही होगा, और आज प्रदान मंत्री कुछ और बोल रहे हैं, तो क्या यह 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 व्यक्ति जिसने यह statement दिया था, हो लैंड जी के खड़े हो, के पास खड़े हो कि क्या वो नरेंद्रमों नहीं नहीं था, क्या वो कोई और था, इसमें तो clear इसमें तो clear लिखा है, कि it is going to be the same configuration, so the man is lying, okay अपना सभान, तो ऐसमें तो प्रदी आप बिलकुल चुप हो गए, आप बिलकुल चुप हो गए, बिलकुल चुप हो गए, देखिए देखिए प्रधान मंत्री जी ने 15 लाग रुपए का वाइदा किया प्रधान मंत्री जी ने किसानों को सही दाम देने का वाइदा किया प्रधान मंत्री जी ने बुलिट ट्रेन का मतलब उनकी लवाइदे की लिस्ट है तो जो प्रधान मंत्री कहते हैं उसको हम सीरियस नहीं लेते हैं मगर जब प्रदान मंत्री जूट बोलते हैं, हम उनके जूट को पकड़ते हैं, प्रदान मंत्री जी ने राफाइल में अनिल अमबानी की मदद करने की कोशिश की, बीजेपी के प्रेजिडेंट के कोपरेटिव बैंक में 700 करोड रुपे नोट बंदी का बदला गया, बीजेपी ने नोट बंदी से पहले अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट में ओफिसेज खरीदे, तो ये हमारा काम पबलिक को सचाई बताने का है, प्रदान मंत्री जी ने स्वयम कहा, कि एरक्राफ्ट अलग है, और मैंने आपको दिखाया प्रदान मंत्री का स्टेट्मन, देख लीजे, उसमें क्लियरली बोल रहे हैं, कि एरक्राफ्ट इस दे सेम, डिफेंस मिनिस्टर एक दिन बोलती है, कि हम एरक्राफ्ट का दाम बताएंगे, दूसरे दिन बोलती है, कि हम एरक्राफ्ट का दाम नहीं बताएंगे, और फिर पता लगता है, कि एरक्राफ्ट का दाम तीन गुना बढ़ गया, तो हमारा सिंपल सवाल है और युवाओं का सवाल है किसानों का सवाल है आपने नरेंद्र मोधी जी ने युवाओं को किसानों को महिलाओं को चोट मारी क्यों मारी कालादन नहीं कम हुआ आतंकवाद कम नहीं हुआ असली नोट गायब नहीं हुए कोई ना कोई रिजन दो हो